नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जिस प्रकार की आज मैं वीडियो वापस से लेकर के आ रहा हूं, इस प्रकार की वीडियोस मुझे सबसे सबसे ज़्यादा पसंद है और वो है इन डेप्थ एनालिसिस के वीडियोस दोस्तों। ठीक है, तो आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूं वो है जियो फाइनेंशियल दोस्तों। अब देखिए, जियो फाइनेंशियल में लेकर के ना खास करके रिटेल निवेशक वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। ठीक है, एक्साइटेड में मैं ये कहूँगा एक झटका ज़रूर लगा था जब इसके क्वार्टरली नंबर्स आए और स्टॉक नंबर्स के बाद एक बहुत बहुत बड़ी गिरावट दिखाया दोस्तों। और मुझे ये लगता है कि उसके बाद ना ये वीडियो बनाना बहुत बहुत ज़रूरी था। पिछले कुछ दिनों से दोस्तों जिस प्रकार से लगातार आप कह सकते हैं कि भाई रिजल्ट्स आ रहे हैं, तो जो जो मुझे इंपॉर्टेंट रिजल्ट लगते हैं मैं उसी के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। बट मुझे लगा आज संडे का दिन है तो एक कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो लाना चाहिए दोस्तों। और उसी में सीरीज में जो जियो फाइनेंस है उसके ऊपर सबसे पहला वीडियो मैं लेकर के आऊँ। फर्स्ट थिंग फर्स्ट दोस्तों, अगर आप कह सकते हैं क्वार्टरली थर्ड के नंबर्स के ऊपर चर्चा नहीं करना देखना चाहते हैं, कंपनी ओवरव्यू नहीं चाहते हैं, प्लीज़ सीधा लास्ट के नौ मिनट में पहुंच जाइए दोस्तों। आपको और कुछ देखने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है लास्ट के जो नाइन मिनट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट प्लीज़ उसे पूरी तरह से देखिएगा। ठीक है, तो जिन्हें सिर्फ आप कह सकते हैं थोड़ा बहुत रिजल्ट और फ्यूचर को लेकर के क्या फोकस है उस पर देखना है तो वो जा करके वहां देख सकते हैं। बट अब वापस से आते हैं इस नंबर स्टॉक की तरफ, एनालिसिस की तरफ। तो देखिए, जियो फाइनेंशियल अभी धीरे धीरे बढ़ता हुआ एक हाथी है दोस्तों। जी हाँ, तो उसे अभी समय लगेगा कुछ भी करने में, और इस चीज को प्लीज आप अपने दिमाग में जरूर रखिए दोस्तों। ठीक है, और जब आप इस वीडियो के अंत तक देखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा ये कितना कॉम्प्लेक्स अब ओवरऑल बिजनेस बन रहा है दोस्तों। और इसीलिए एन बी एफ सी के बजाय कंपनी ने सी आई सी के लिए अप्लाई किया हुआ है दोस्तों। ठीक है, तो अगर आपका विजन, मैं बता दूं आपको, अभी के लिए नहीं, शॉर्ट टर्म नहीं, लॉन्ग टर्म, और यहां ना लॉन्ग टर्म यार कम से कम पांच साल है, नो डाउट। मुझे ऐसा लगता है जियो फाइनेंशियल्स के लिए अगर लॉन्ग टर्म में चर्चा करेंगे तो कम से कम पांच साल है, उससे कम कतई नहीं है दोस्तों। अगर आपका विजन है, इस वीडियो को पूरा देखिए, आपकी कोई भी क्वेरी मुझे लगता है वो नहीं होगी, बट अगर हो तो प्लीज़ जा करके आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपकी कोई क्वेरी होती तो देखिए और आप उसे हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन बटन में जो प्रायोरिटी पैनल ग्रुप है उसे ज्वाइन करें, ताकि उसके बाद अगर आप कोई क्वेश्चन करते हैं तो वो हाईलाइट होते हैं दोस्तों, तो उसके ऊपर बनाने की आप कह सकते हैं वहीं वहीं रिप्लाई करना आसान रहता है दोस्तों। वरना इतने ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं, ज़्यादा क्वेरी होते हैं जिसकी चर्चा हम मैं आपके साथ करते हैं मैं नहीं कर पाता हूँ दोस्तों। ठीक है, तो अब सीधा वीडियो के सेकंड पार्ट चलते हैं और एक एक चीज़ के ऊपर इत्मीनान से फोकस रखते हैं दोस्तों। बट आगे बढ़ने से पहले आप पहली बार आए हैं गाइस, सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। तो चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो अब चलते हैं सेकंड पार्ट की तरफ। तो दोस्तों अब शुरू से शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले किस चीज़ की दोस्तों, that Indian financial landscape remains poised for growth in the coming decade. ये वर्ड ध्यान में रखिएगा, बात यहाँ डेकेड्स की कर रहे हैं। तो एक चीज आपको सिंपल समझनी है कि बात यहाँ साल भर छह महीने की नहीं हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है आने वाले सालों की, आने वाले डेकेड्स की। और आप देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छी मुझे लगता है बात लिखी गई है दैट चार सौ पचास मिलियन वर्किंग पॉपुलेशन, मिलियन मतलब एक पॉइंट लगाएं, पैंतालीस करोड़ वर्किंग पॉपुलेशन दोस्तों जो डेमोग्राफी के फेवरेबल रहेगी। और आप देखिए twelfth largest by N H H N I population to drive digital financial service adoption. अब आप देखें पैंतालीस करोड़ जनता, और उसमें भी देखें जो twelfth H N I population, H N I population दोस्तों हाई नेट इनकम पॉपुलेशन, और ये किसे कहा जाता है? देखिए एक बहुत ही जनरल टर्म में अगर आप पूछेंगे, वो लोग जिनकी जो लिक्विड एसेट है वो पांच लाख से पांच करोड़ के बीच की रहती है, आप उन्हें एक हाई नेट इनकम वर्थ की बात कह सकते हैं। अब भैया आने वाले सालों में इस प्रकार की चीजें होंगी तो आप समझ सकते होंगे कि जो फाइनेंशियल सर्विसेज है उसको लेकर के कितना ज्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड होगा दोस्तों इस सेक्टर को लेकर के, ठीक है। Rising affluence, financialization of savings, rising entrepreneurship और favourable demography. Presently opportunity for a large digital financial service offering financial twenty seven end तक। देखिए साठ लाख करोड़ की एन बी एफ सी, ठीक है, और उन्यासी लाख करोड़ का म्यूचुअल फंड ए यू एम है दोस्तों, ठीक है। आप देखिए large opportunity in the secured lending space. देखिए ये बात अब साफ हो रही है कि जो जियो डिजिटल है ना, या जियो फाइनेंशियल कह लीजिए, उसका जो मेन फोकस है या मेन मकसद है वो अब सिक्योर्ड बिजनेस को रहने वाला है। Noticeable market reaction vis-a-vis unsecured lending to calibrated approach towards unsecured product. देखिए ये कहना है सिक्योर्ड में हमें फोकस रखना है और एक कैलिब्रेटेड अप्रोच रखनी है अनसिक्योर्ड में दोस्तों, क्योंकि देखिए आप कुछ भी कहिए बट अगर आपको थोड़े हाई मार्जिन चाहिए आपको अनसिक्योर्ड की तरफ जाना ही पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप यहां देखिए लगातार फोकस बढ़ता चला जा रहा है सिक्योर्ड प्रोडक्ट्स की तरफ दोस्तों। आप देखिए DaaS, device as a service, finance and operating leases, air fibre, phone, laptop, DaaS model for consumer device to create new market. अब आप देखिए ये चीजें हैं, low risk due to asset ownership, sharper targeting for cross sell based on customer insight, supply chain financing, introduction of supply chain financing solution to address the working capital needs of supplier, other products, home loan in pipeline, L A S, capability built for unsecured consumer durable product. देखिए कंपनी ना हर एक क्षेत्र में धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। डिवाइस एज सर्विस, अब आप देखें एयर फाइबर आपने सुना ही होगा, फोन हम चर्चा कर रहे हैं, लैपटॉप, लेकिन मुझे लैपटॉप तो यार बिल्कुल पसंद नहीं आया। मतलब मुझे ये लगता है जियो वालों को ना थोड़ा सा अगर समय लगता है समय ले, बट प्लीज़ कुछ हाई एंड डिवाइसेस पे जाए लैपटॉप में। लैपटॉप बिल्कुल भी अच्छे नहीं है दोस्तों, and I can tell you this. हाँ, एयर फाइबर अपन ने अभी तक यूज नहीं किया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। In addition to growing other businesses, other business भी कंपनी लगातार बढ़ रही है। इंश्योरेंस ब्रोकिंग, कंपनी ने सत्ताईस इंश्योरेंस कंपनी के साथ पार्टनरशिप की है दोस्तों, जनरल और लाइफ इंश्योरेंस में। लॉन्च एम्बेडेड एक्सटेंडेड वारंटी और सचित इंश्योरेंस, ठीक है, सैशेट इंश्योरेंस इंश्योरेंस। बात पेमेंट बैंक की हो रही है। Soft launch of debit card, re platform to launch digital service, bank account, payment solution, कुछ अन्य पेमेंट सॉल्यूशन की यहाँ बात करी जा रही है, ठीक है। तो देखिए ये सब तो चीज़ें ही वो हैं जो आने वाले समय रहेंगी, इसलिए अभी इन सब चीज़ों में फोकस की बजाय बस ये हो रहा है ये आपको नजर आनी चाहिए, क्योंकि इन्हें अभी पैन आउट होने में काफ़ी समय लगेगा अच्छे तरीके से, ठीक है। अब कुछ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन किया जा रहा है, देखिए भाई क्या क्या फाउंडेशन है। कैपेबिलिटी बिल्डिंग लगातार की जा रही है, ठीक है। Technology stack in place with A I, A I का यूज़ करके टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, गवर्नेंस, रेगुलेटरी एप्लीकेशन किया जा रहा है। तो ये सब जेनरिक चीज़ें हैं, लेकिन कंपनी कर रही है, हमें एक बार नज़र डालना ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है। Continue build on our ambition, देखिए एम्बिशन तो इतना है कि जिसके बारे में अगर चर्चा करनी शुरू करें तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, ठीक है, बट मैं क्रॉस कर रखा हूं, आप देखना चाहें तो इसे देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं क्वार्टर थ्री के कैसे नंबर्स आए, क्योंकि नंबर्स के बाद अचानक से गिरावट हुई थी, तो उसके में भी एक एक करके चर्चा करेंगे। आप देखें जियो फाइनेंशियल सर्विस, देखिए ये एक ना बहुत शानदार फ्लो चार्ट है जहां पर एक्चुअली में जियो फाइनेंस क्या कर रही है और as a C I C entity, N B F C नहीं दोस्तों, सी आई सी एंटिटी। आप देखें G F L N B F C regulated by R B I, hundred percent stake है इसका। आप देखें G I B L insurance broking entity जो I R D A से रेगुलेटेड है, हंड्रेड परसेंट एंटिटी है। पेमेंट बैंक जो आर बी आई रेगुलेटेड है दोस्तों, seventy six point nine eight percent की होल्डिंग इनकी है, जबकि तेईस दशमलव शून्य दो की एस बी आई की है। जी हाँ, फिर आते हैं हंड्रेड परसेंट होल्डिंग वाले पेमेंट एग्रीगेटर की जो आर बी आई से रेगुलेटेड है। फिर आते हैं hundred percent R I H L की, इसकी आगे चल के चर्चा करेंगे। ये है भाई साहब फिर फिफ्टी परसेंट ए एम सी यानी जो एसेट मैनेजमेंट सर्विसेज है उसकी बात यहाँ की जा रही है म्यूचुअल फंड को लेकर के। और ये देखिए इसमें पचास परसेंट इनका हिस्सेदारी है और पचास परसेंट ब्लैक रॉक की है, यानी आप समझिए कितना ज्यादा पॉजिटिव चीज है। फिर लीजिंग बिजनेस जिसमें हंड्रेड परसेंट हिस्सेदारी इनकी है, और इसीलिए अब ये एक इतनी बड़ी एंटिटी हो रही है। कई लोग कह रहे हैं भैया ये कंफ्यूजिंग, अरे भाई कंफ्यूजिंग कैसे है?
एक कंपनी सी आई सी इसीलिए बन रही है ना क्योंकि वो इतने सारे आपको प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है। हाँ, ये बात सही है, किसमें ये कितना सफल होगी, किसमें क्या होगा, ये अभी नहीं, आने वाला समय बताएगा दोस्तों, ठीक है। और इसीलिए वीडियो की शुरुआत में हमने कहा हुआ है कि बात ये डेकेड्स की है, आज एक दो रुपए की बात चर्चा होने की चीज नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आप देखिए यहाँ पे quarter three financial twenty four के कुछ हाईलाइट्स है दोस्तों जो आपकी नजर होनी चाहिए। कंसोलिडेटेड पैट देखेंगे जो नाइन मंथ के अंदर आया है one thousand two hundred ninety four crore है, ठीक है। और जो क्वार्टर थर्ड का नंबर आया था उसमें टू नाइंटी फोर करोड़ है। देखिए आगे इसमें चर्चा करेंगे, डिविडेंड इनकम में डिविडेंड इनकम में एक बहुत नेगेटिव असर डाला है इसमें। स्टैंड अलोन पैट देखेंगे तो नाइन मंथ में आप पाएंगे that at rupees three hundred five crore, और जो क्वार्टर थ्री का नंबर आया था उसमें इकहत्तर करोड़ रुपए थे, ठीक है। प्लान ये किया जा रहा है क्या, to launch leasing business and supply chain financing. जी हाँ, लीजिंग बिजनेस और सप्लाई चेन फाइनेंसिंग, इसके ऊपर धीरे से हम आगे आएंगे। लगातार फोकस बढ़ाया जा रहा है सिक्योर्ड लेंडिंग की ओर, given market and regulatory development दोस्तों, ठीक है। Capability building is well on track, ठीक है। अब भाई अगर आप इतना बड़ा विजन देख रहे हैं तो उसके बराबर आपके पास तो गवर्नेंस होनी चाहिए। आप देखें की लीडरशिप पोजीशंस फिल्ड, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी मुझे जो लगता है वो है कि आपकी की लीडरशिप कैसे रहेगी, उसकी जो पोजीशन है वो फिल हो चुकी है। टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय अगर इकतीस दिसंबर को तक आप देखेंगे पांच सौ सोलह है, ठीक है, और ये अन्य चीजें। तो ओवरऑल अभी आप देखेंगे तो चीजें काफी स्तरों में अच्छी चल रही हैं दोस्तों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा डेप्थ में कि नंबर्स कैसे हैं। तो देखिए कंपनी के जो नेट इंटरेस्ट इनकम है एन आई आई है क्वार्टर थ्री में, वो लगभग दो सौ उनसठ पॉइंट एक करोड़ में है, क्योंकि मिलियन में है, जो कि चौवालीस पॉइंट छह परसेंट की ग्रोथ दिखाती है year on year. N I I याद एन आई आई है, याद रखिएगा, ठीक है, विद जीरो फाइनेंस कॉस्ट। जबकि जो ऑपरेटिंग इनकम है दोस्तों इस क्वार्टर में, उसमें इकतीस दशमलव नौ प्रतिशत की गिरावट हुई है। जी हाँ, इसलिए मैंने पहले कहा था वो एन आई आई है। यहाँ पे किस चीज की बात हो रही है, ऑपरेटिंग इनकम की, जिसमें इकतीस पॉइंट नौ परसेंट है, और इसमें सबसे बड़ा जो योगदान है वो है absence of dividend income during the quarter दोस्तों, ठीक है, जिसके कारण आपको बत्तीस परसेंट के अप्रोक्सीमेटली गिरावट दिख रही है इनके टोटल इनकम में। आप देखें, as company holds share of Reliance Industries, it incurred an amount of rupees two thousand two thousand one sixty nine million rupees, दो सोलह crore, which was nil this quarter. अब ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस साइड पे देखेंगे तो कंपनी ने रिपोर्ट किया है thirty eight point two percent increase quarter on quarter. देखिए जो कंपनी का कहना है, जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, और वो नो डाउट आने वाले में सिर्फ आने वाले समय में सिर्फ और सिर्फ बढ़ता नजर आएगा आपको, ठीक है, उसमें थर्टी पॉइंट टू परसेंट की बढ़ हुई क्वार्टर ऑन क्वार्टर।
led by higher other expenses. बात करें एम्प्लॉय कॉस्ट की तो उसमें आठ दशमलव सात परसेंट जंप है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, क्योंकि भैया लगातार आपके जो हेड काउंट है ना, यानी जो लोग हैं वो आप जोड़ते जाएंगे तो आपका तो बिजनेस बढ़ेगा ही बढ़ेगा, खर्चे बढ़ेंगे माफ कीजिएगा, and with scale up in the business. जब other expenses were high owing to increase business related expense and one time cost related, ये कौन सा वन टाइम कॉस्ट रिलेटेड है दोस्तों, हम चलते हैं। आप देखिए वन टाइम कॉस्ट रिलेटेड जो है जो है वो क्या है, C S R in spending. Thus this resulted in a higher cost income ratio for the quarter, excluding the dividend income. Cost to income ratio stood at twenty-three point eight percent, जो कि पहले eighteen point three percent था। बात करें नेट प्रॉफिट की तो इसमें छप्पन परसेंट का क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट आई है on the back of lower operating income. ठीक है, यही कारण है जो मैं पहले ही कह रहा था कि जो ऑपरेटिंग इनकम है उसमें छप्पन परसेंट की गिरावट है quarter on quarter, and fall in the share of profit of associate and joint venture reflecting no dividend income during the quarter. और जो टैक्स रेट है वो भी हाई रहा है दोस्तों एट twenty seven point eight percent, जो पहले मात्र सिक्सटीन पॉइंट वन परसेंट था। तो भाई अब आपको ओवरऑल चीजें समझ में आ गई होंगी कि ये जो गिरावट हुई ना वो क्यों हुई है प्रॉफिट्स में। आपके लगातार जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है वो बढ़ रहे हैं, आपकी डिविडेंड इनकम इस बार नहीं आई है, आपके हेड काउंट्स बढ़ रहे हैं, जिस कारण आपके और आप कह सकते हैं एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस वो बढ़ते नजर आ रहे हैं। और last but not the least आपका इस बार जो टैक्स परसेंट है वो भी पच्चीस सत्ताईस दशमलव माफ कीजिएगा सत्ताईस दशमलव आठ रहा है, जो पहले मात्र सोलह दशमलव एक परसेंट था। तो मुझे लगता है ओवरऑल ना यहाँ पे जो रिजल्ट है वो तो पूरी तरह डिकोड हो गया। ठीक है, अब चलते हैं मेजर हाईलाइट्स फॉर इन्वेस्टर की दोस्तों, और ये बहुत इंपॉर्टेंट इस बार देखने के लिए। ठीक है, क्या क्या देखिए, सबसे पहले जो हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं कि जो लेंडिंग बिजनेस है, the focus will be on secure product. जो फोकस है अब वो पूरी तरह से सिक्योर्ड प्रोडक्ट की तरफ हो गया है दोस्तों। ठीक है, आप देखिए the broader strategy of Jio Financial is to democratize financial service by offering simple, innovative and intuitive product that will be delivered digitally. देखिए बड़ा फोकस जो है कंपनी का वो डिजिटली ही है दोस्तों। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनी आपको स्टोर्स ओपन करके नहीं देगी, अपने यहाँ पे फिजिकल स्टोर्स आपके ओपन नहीं होंगे, आपके शहर में होंगे, बट वो हैजल फ्री डिजिटली होने की सोच रहे हैं दोस्तों। ताकि आप देखिए अभी क्या है, मैंने देखा एक बहुत अच्छा चीज़ है कि ऑफिस हैं जियो के भी यहाँ में मेरे शहर में, बट जो भी चीज़ें मुझे क्वेरी लगती हैं, जो भी इशू होता है, जैसे मेरे फाइबर का भी इशू होता है जियो फाइबर का, तो वो ऑनलाइन सेटल हो जाता है। ठीक है, ऑनलाइन कुछ क्वेरी ट्रबल शूट कर लो आप, चीज़ें ठीक हो जाती हैं। And I find it really really attractive दोस्तों। और यही चीज़ ना फाइनेंस में कंपनी करना चाह रही है, और it aim to serve need of two categories of customer. Mainly दो प्रकार के कस्टमर के ऊपर कंपनी फोकस कर रही है। पहला है मर्चेंट जो आपको सामान दे रहे हैं, और दूसरा है एंड कस्टमर। आप देखिए जियो फाइनेंशियल सर्विस जो है Will likely leverage R I L's large customer base in the telecom और retail business and the group's technology capabilities. ठीक है, तो भैया आप समझ जाइए। और देखिए ये नो ब्रेनर है, अगर आपको लगता है कि जियो जो उनके टेलीकॉम और रिटेल बिजनेस है उसको इस्तेमाल नहीं करेगा उनका, तो मुझे नहीं लगता आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं। ठीक है, और ये वाकई में देखिए मैं इसीलिए कह रहा हूं, अगर कंपनी सही तरीके से आगे बढ़ती है और मुझे लगता है सही तरीके चीज़ें पैन आउट होती हैं, और मैं ये नहीं कहता हंड्रेड परसेंट हो, अब मैं मुझे लगता है सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी चीज़ें पैन आउट हो जाती हैं, ये एक गेम चेंजर साबित होगा दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। While Jio Financial Services plan to provide a full stack of unsecured और सिक्योर्ड लोन प्रोडक्ट, कंपनी देखिए सिक्योर देने वाली है, अनसिक्योर्ड लोन भी देने वाली है, बट मेनली जो फोकस होगा वो सिक्योर्ड लेंडिंग में होगा। और देखिए आरबीआई का जो डिसीजन है ना कि भैया to increase risk weight on unsecured loan has made the company's approach more cautious. और देखिए आप कुछ भी कहिए, जो इस बार के आरबीआई के जो गवर्नर है ना, मुझे लगता है ये one of the finest governor रहे हैं। आप देखिए जिस तरह से तुरंत तुरंत हम सुन रहे थे अनसिक्योर्ड लोन बढ़ रहा है, हर किसी को लोन मिल रहा है, ऑन क्लिक लोन मिल रहा है, तुरंत प्रॉम्प्ट एक्शन हुआ आरबीआई की तरफ से कि भैया आपको अपना ना रिस्क वेट बढ़ाना पड़ेगा। और यही कारण है अब कंपनियां आप कह सकते हैं फोकस सिक्योर्ड लोन की तरफ ज्यादा कर रही हैं। ठीक है, आप देखिए it plans to form a separate subsidiary for finance and operating lease for customer consumer devices. देखिए कंपनी एक आप कह सकते हैं सेपरेट फाइनेंस ऑपरेटिंग लीज कर रही है जो कंज्यूमर डिवाइसेस को लेकर के बात करेंगे, air fibre four on laptop. और मैं फिर एक बार बोलूंगा सर प्लीज जो भी लैपटॉप बनवा रहे हैं आपके यहाँ आप समय लें, बट प्लीज कुछ हाई एंड डिवाइसेस बनाएं, क्योंकि लैपटॉप को लेकर के ना लोग भले ही थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा खर्चा करना चाहते हैं, लेकिन एक अच्छा प्रोडक्ट चाहते हैं। It is foraying into supply chain financing solution to address the working capital of supplier और plans to add secure product such as loan against share और म्यूचुअल फंड। देखिए सप्लाई चेन फाइनेंशियल सॉल्यूशंस आप इस प्रकार से कह सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह माल ले जाने के लिए जो भी चीज़ें चाहिए रहती हैं उसके लिए काफ़ी कैपिटल चाहिए रहता है, तो उसके लिए भी कंपनी फाइनेंस करने की बात कह रही है। और ये मुझे लगता है एक काफ़ी शानदार प्रोडक्ट हो सकता है दोस्तों। ठीक है, आगे है, यहां पर आप पाएंगे that its distribution approach will be direct to consumer, digital और at point of sale. Company का जो डिस्ट्रीब्यूशन अप्रोच होगा वो डायरेक्ट कंज्यूमर को होगा, डिजिटली होगा या पीओएस के तहत होगा, embedded in the customer journey. और आप देखिए enough dry powder to scale the lending business. और देखिए ये बात तो सही है, पैसे की चिंता नहीं है, पैसे बहुत हैं कि फाइनेंस बिजनेस को आगे बढ़ाया जा सके। ठीक है, आप देखिए जीएफसीएल का जो नेटवर्थ है वो one lakh fifteen thousand five hundred crore में है। सितंबर एंड की बात हो रही है, दिसंबर की नहीं, सितंबर तक से देखेंगे।
which it can leverage scale up lending business. इतना ही नहीं, मोर ओवर जो जियो फाइनेंशियल सर्विस है वो likely have a top notch credit rating. इसकी क्रेडिट रेटिंग बहुत टॉप नॉच होने वाली है। अब ये क्रेडिट रेटिंग ऊपर होगी तो जहां से आप माल, अगर आप पैसे खुद उठाएंगे, आप बेसिकली आप क्या करते हैं, माल उठाते हैं और कह सकते हैं फंड रेज करते हैं और फिर दूसरों को देते हैं। लेकिन जो फंड रेज करने के में जो जितनी अच्छी आपकी रेटिंग रहेगी उतना कम आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और it can raise debt at a competitive rate. यही वही लिख रहे हैं कि भैया आपको अन एन बी एफ सी के बजाय एक कॉम्पिटिटिव रेट में आपको लोन मिल जाएगा, which can be age और many N B F C and fintech players. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करें अदर सेगमेंट्स की, बिजनेस सेगमेंट की, तो भैया देखिए सत्ताईस इंश्योरेंस के साथ कंपनी ऑलरेडी पार्टनर कर चुकी है, चाहे वो लाइफ हो या जनरल हो, फॉर इंश्योरेंस ब्रोकिंग। और बात करें इनके पेमेंट बिजनेस की दोस्तों, पेमेंट बिजनेस की, तो आप यहां पे पाएंगे, यहां पे पाएंगे that it re platform to launch, उन्होंने री प्लेटफॉर्म किया to launch digital savings bank account, ठीक है, and did a soft launch of debit card. इसके ऊपर मैंने कहा ना अभी इस पर चर्चा करने की जरूरत नहीं है, आने वाले एक दो क्वार्टर में हम देखेंगे कैसे पैन आउट होता है। और in payment solutions it did a pilot launch of Jio voice box, ठीक है। अब पेमेंट सोल्यूशन में ये जियो वॉइस बॉक्स करके लॉन्च किया गया है। और हमको पता है भैया कि ब्लैक रॉक के साथ फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की जॉइंट पार्टनरशिप है, जिसमें दोनों ही कंपनियां एक सौ पचास बिलियन डॉलर डाल रही हैं इस बिजनेस के ऊपर, ठीक है। अब देखिए दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या है आप देखें दैट जो जियो फाइनेंशियल है उसने आर बी आई में अप्लाई किया है convert to C I C core investment company, जो हमने ऊपर देखी, जो इतनी सारी चीजें थी, जो करंटली एन बी एफ सी की बात चल रही थी, और ए एम सी लाइसेंस के लिए भी सेबी पे इन्होंने अप्लाई किया हुआ है, which is great, ठीक है। अब देखिए ये तो चर्चाएं हो गई जो as a highlight of investor करने की जरूरत थी। अब इसके बाद से जो है दोस्तों वो है कॉन्फ्रेंस कॉल में, और देखिए कॉन्फ्रेंस कॉल में आप देखेंगे तो ये बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। अब भैया ये कह रही है कंपनी, मैं एक एक करके बहुत शॉर्टली करूंगा, अगर आपको नहीं देखना है पॉज करके यहाँ से जा सकते हैं, क्योंकि ये उनके लिए जो कॉन्फ्रेंस कॉल में क्या बातें हुई है उसकी देखना चाहते हैं। तो देखिए the prospect of Indian economy continue to remain bright with macro indicator pointing robust and growth, ठीक है। तो भाई ये कह रहे हैं कि आने वाला समय भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत अच्छा है, इकोनॉमी बहुत सुदृढ़ है, ठीक है। आप देखें जो डिजिटल इंडिया है वो एक बहुत वाइटल रोल प्ले करेगा आने वाले सालों में। आप देखें while the opportunity spectrum continue to be attractive for Jio Finance, the company also of recent market। देखिए बातें बहुत अच्छी अच्छी लग रही हैं, सब अच्छा लग रहा है कि भैया अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी मिलने वाली है, बट कंपनी इस बात को लेकर के देख रही है कि जो अनसिक्योर्ड कंज्यूमर लोन सेगमेंट है उसमें चीज़ें किस तरह से पैन आउट होती हैं। और जो दिसंबर क्वार्टर निकला है ना दोस्तों, उसमें कंपनी ने complete sand box for its customer durable loans and personal loan, the entire loan process digital, जो एक सैंड सैंड बॉक्स यानी आप कह सकते हैं पूरा एक मटेरियल तैयार कर रखा है और ये पूरी तरह से डिजिटल होने वाला है, और robust system place of underwriting and consumer service to ensure adequate garnering and seamless experience. देखिए जियो ना, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरे पर्सनल व्यू है, कि अपनी तमाम चीज़ें बहुत बहुत फोकस जो कर रही है वो डिजिटल की ओर कर रही है, कि जो भी चीज़ें हैं मिनिमम मिनिमम आप कह सकते हैं हैजल फ्री परफॉर्मेंस होने वाली है। अब मुझे ये लगता है कि ये चीज़ें बोलने में अच्छी हैं, बट देखना ही रहेगा किस तरह ये पैन आउट होती हैं भैया, ठीक है, क्योंकि अभी तक कोई नहीं किया तो कोई सोच समझ के ही नहीं किया होगा दोस्तों। इसीलिए मैं कह रहा हूँ जियो फाइनेंस में अगर आप सोच रहे हैं ना कि चीज़ें कुछ तुरंत होंगी, प्लीज़ काफ़ी लंबा सोचें, एक्यूमुलेशन मोड में रहें, ऐसा मत करें कि भैया यहाँ से हम खरीदते चले जाएं खरीदते चले जाएं, ठीक है। आप देखें given the current environment factors, अगर करंट एनवायरमेंटल फैक्टर को देखें, the company is tightening the credit framework, company अपने फ्रेमवर्क को लगातार टाइट कर रही है दोस्तों, to ensure that the foundation blocks of risk and untight remain strong, यानी कंपनी कॉशियस है ऑन the layman term, ठीक है। तो देखिए इसी प्रकार की तमाम यहाँ पे चीज़ें हैं, मैं इसे धीरे धीरे स्लोली स्लोली नीचे कर रहा हूँ। अगर आप इसे देखना चाहते हैं पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है, वरना इसमें पढ़ने जाएंगे तो बहुत बहुत देर हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। आप देखें एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, the payment solution company has completed pilot of Jio voice box for the merchant. आपने आप देखा होगा पेमेंट का एक वॉइस बॉक्स आता है, ठीक है, तो उसी प्रकार से पेटीएम में इतने प्राप्त हुए, उसी प्रकार से जियो वॉइस बॉक्स आ रहा है फॉर मर्चेंट, और जो फीडबैक है वो अभी पॉजिटिव है दोस्तों। फर्दरमोर कंपनी ने दोस्तों लॉन्च किया है merchant app in conjunction with the Jio finance box. Company ने एक मर्चेंट ऐप भी लॉन्च किया है जो उस वॉइस बॉक्स के साथ कनेक्टेड होगा, और ये पहला स्टेप है दोस्तों जियो फाइनेंशियल का टुवर्ड्स डिजिटलाइजिंग मर्चेंट कलेक्शंस। और ये मर्चेंट कलेक्शन की जो चीजें हैं वो डिजिटलाइज होंगी, ये उनका पहला कदम है, which in the long term will help company to capture valuable data to harness across sell opportunities. It has further enabled Jio Bharat phones with U P I one two three. तो भाई साहब समझ रहे होंगे कि आने वाले समय कंपनी धीरे धीरे ही लेकिन बहुत मजबूती से अपने आप को आगे बढ़ा रही है दोस्तों, ठीक है। आगे भी ये चीजें हैं। अब last but not the least, outlook और वैल्यूएशन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों। आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है दैट बात करें वैल्यूएशन की तो स्टॉक जो है ना अभी वन पॉइंट फाइव टाइम्स अपने बुक वैल्यू के हमने कंसोलिडेटेड एंटिटी सितंबर की बात की जा रही है ट्रेड कर रहा है, जो कि बहुत कम है, much lower than the towering valuation of Bajaj Finance which trades at over eight times financial twenty three book value, ठीक है। अब मैं तो ये कहूंगा भैया बजाज फाइनेंस से प्लीज मत करो कंपेयर यार, बजाज फाइनेंस बहुत अलग चीज है, बट स्टिल मतलब ये दिखाया जा रहा है कि जो टॉप में है, ठीक है, उससे कितना दूर है अभी, ठीक है। While Bajaj Finance well entrenched player, Jio Finance के जो स्ट्रॉन्ग पेरेंटेज है और ह्यूज कैपिटल है और जो पोटेंशियल है क्रॉस सेल फाइनेंशियल प्रोडक्ट अपने जो लार्ज कस्टमर फ्रेंचाइज रिटेल और टेलीकॉम बिजनेस को लेकर के है, वो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए अपनी जगह बजाज फाइनेंस अच्छा है, अपनी जगह जियो फाइनेंस अच्छा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जियो फाइनेंस को भी आने वाले समय में बहुत से आप कह सकते हैं परीक्षाएं जो पार करनी है, ठीक है। अब जो जियो फाइनेंस का जो जियो फाइनेंस का जो एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटी है फाइनेंशियल सर्विस स्पेस में will unravel future, ये फ्यूचर में होंगी देखेंगे। देखिए, और मैं भी यही कह रहा हूं कि इनकी जो एग्जीक्यूशन, देखिए बातें अलग होती हैं, पेपर में बोलना अलग होता है, एवरीथिंग is great, but आखिरी में एग्जीक्यूशन कैसा होगा ये जरूरी रहता है। However investors can surely expect more value wealth creation in Jio Financial Service Limited given the prom promoters unmatched capability to execute large and complex projects across sector. Long term should keep the stock on their radar, ठीक है। और मैं यही इसीलिए कह रहा हूं दोस्तों, should keep in their radar और एक्यूमुलेशन मोड में रहे, कितना भी हो जाए बहुत बड़ा निवेश इकट्ठा करने से बचें, क्योंकि बीच बीच में आपको अपॉर्चुनिटी जियो फाइनेंस जरूर से जरूर देता रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो एक एनालिसिस आपसे शेयर करनी दोस्तों, अच्छी लगी हो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। यहां तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।